हेलो बच्चों, कैसे हो? मैं रमाकांत आज की क्लास में आपका स्वागत करता हूं। आज की क्लास हमारी वही हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स का सेकंड पार्ट है ना। मैंने दो पार्ट में कहा था आपको कि इसको मैं दो पार्ट में लेके आऊँगा क्योंकि थोड़ा बड़ा चैप्टर है। तो इसका फर्स्ट पार्ट हम कर चुके हैं जिसमें बहुत सारे हमने क्वेश्चन किए थे और बहुत सारे कंसेप्ट हमने क्लियर किए थे। क्वेश्चन के टाइप भी देख लिए थे कि यही क्वेश्चन कैसे कैसे आ सकता है, डिफरेंट फॉर्म में ये क्वेश्चन आ सकता है। तो हर तरह के क्वेश्चन हमने उसके अंदर करके देख लिए थे। अब उसका सेकंड पार्ट में लेकर के आया हूँ। तो ये जो सेकंड पार्ट है इसके अंदर थोड़े लॉन्ग क्वेश्चन, न्यूमेरिकल हैं, डेरिवेशन है, इस तरह के क्वेश्चन इसके अंदर हैं। ठीक है, तो मुझे बड़ा बड़ी खुशी हो रही है कि हम धीरे धीरे स्टार्ट किया था हमने और स्टार्ट करने के बाद हमारे जो नॉर्मल सिलेबस था वो भी कंप्लीट हुआ। उसके बाद हमने ब्रह्मास्त्र बैच स्टार्ट किया और ब्रह्मास्त्र बैच भी का भी आज लास्ट लेक्चर है। तो मुझे बहुत खुशी हो रही है कि हम समय से आपको वो चीज़ प्रोवाइड कर पा रहे हैं जिसकी आपको आवश्यकता है और जो हमने आपसे कमिटमेंट किया था। तो हमारा जो कमिटमेंट है आप देख रहे हैं कि पूरी तरह से बिल्कुल सही है कि जो हम कमिटमेंट करते हैं वो हम पूरा करते हैं। तो आज का जो लेक्चर है बिफोर टाइम, नॉर्मल टाइम जो आपका था एग्जाम का, अगर एग्जाम पीछे हट गए हैं लेकिन अगर नॉर्मल टाइम में भी होते जो आप पहले से डिसाइड थे, तब भी आपका जो ये बैच है, जो सिलेबस है, इस ब्रह्मास्त्र बैच में भी वो भी सही समय आपका समाप्त हो रहा है। तो आप लोगों ने बहुत सहयोग दिया है, उसके लिए मैं आप सभी को धन्यवाद कहूँगा। आप लोगों के सहयोग से ही ये सारा कुछ हम कर पाए हैं। हमारी जो एनर्जी है वो उसका स्रोत आप ही हैं, आप ही हमें मोटिवेट कर रहे हैं। तो इस कारण से ही हम आपके सामने इतना अच्छे तरीके से इस चीज़ को पेश कर पाए हैं। आगे भी हमारा जो 28 फरवरी को जो मैराथन बैच होना है, मैराथन जो हमारी क्लासेस होनी है, शंखनाद मैराथन जिसे हमने नाम दिया है, वो भी हमारा 28 फरवरी को होगा। तो उसमें आपको एक एक को आना है। ये कहें कि वही वहीं से हमें पता लगेगा कि आप हमसे कितना लगाव रखते हैं। ठीक है, तो उसमें आपको पूरी तरह से मैंने बता दिया है कि मैं अभी तक लाइव आपके सामने नहीं आया हूं। उस दिन मैं आपके सामने लाइव आऊँगा तो मैं देखना चाहूँगा कि आप मुझसे लगाव कितना रखते हैं। मैं आपसे बहुत लगाव रखता हूं, आप भी मुझसे उतना लगाव दिखाएं और उस क्लास में पूरी तरह से फुल, एकदम जिसको हम कहते हैं ना फुल हाउस, है ना, उस तरह की स्थिति होनी चाहिए। ठीक है, पूरी भरपूर मात्रा में आप लोग आएँ और इसका एंजॉय करें इस पूरी चीज़ को, क्योंकि उस दिन हम इस सिलेबस को, काफ़ी सिलेबस हम उस दिन कंप्लीट करेंगे एक ही दिन में, एक ही दिन में बहुत सारा सिलेबस हम कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो आप ज़रूर उस बैच को एंजॉय करें और उस दिन अपने जो साथी अभी तक नहीं आए उनसे भी कहें और वो भी उनको भी लेकर के आए, ठीक है। तो आज का जो हमारा लेक्चर है उसको हम स्टार्ट करते हैं part two, heat and thermodynamics का पार्ट टू। इसमें बड़े-बड़े क्वेश्चन मैंने रखे हैं, तो दो क्वेश्चन मैंने अभी लिख दिए थे, दो न्यूमेरिकल हैं, इनको देख लेते हैं। इस तरह के न्यूमेरिकल अक्सर पूछ लिए जाते हैं। डी तथा टू डी मोटाई वाली दो पट्टिकाएं ए तथा बी की ऊष्मा चालकताएं क्रमशः टू के तथा के हैं, है ना। दो पट्टिकाएं मीन्स दो कोई भी कंडक्टर कह लें, कह सकते हैं इनको, या दो कोई भी, अ, शीट है, उनमें एक की मोटाई डी है और दूसरे की मोटाई टू डी है, ठीक है। इनकी थिकनेस डी और टू डी है। उनकी जो, अ, थर्मल कंडक्टिविटी है, एक की टू के है और एक की के है। इनको संपर्क में रखा जाता है। ए का स्वतंत्र पृष्ठ का ताप, देखो <clears throat> इसको ऐसे बना सक-, बना लीजिए आप, ये दो पट्टिकाएं हैं एक तरह से, इनको ये कहें, एक स्लैब ये है और एक स्लैब ये है, ये ए स्लैब है, ये बी स्लैब है, ठीक है। क्वेश्चन अब आपको और समझ में आ जाए, क्लियर समझ में आ जाएगा। ए की मोटाई कितनी है, डी, और दूसरे की कितनी है, टू डी, इसकी टू डी है। ऊष्मा चालकताएं यानी थर्मल कंडक्टिविटी इसकी टू के है और इसकी के है। इनको संपर्क में रखा गया, कौन-, ये मैंने कांटेक्ट में रख दिया, देखो ये कांटेक्ट में रखा हुआ है। ए का स्वतंत्र पृष्ठ, स्वतंत्र पृष्ठ कौन सा, मीन्स जो इसका फ्री है, फ्री कौन सा है, ये वाला साइड है, ये वाली साइड फ्री है, इसका कितना टेम्परेचर है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ठीक है। और बी इसका जो स्वतंत्र पृष्ठ है यानी फ्री कौन सा, ये वाली साइड है, और इसका टेम्परेचर कितना है, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। तो क्या कहता है, संपर्क तल यानी जहां पर कांटेक्ट हुआ हुआ है, कांटेक्ट कहाँ है, यहां हुआ है, इसका टेम्परेचर हमें निकालना है, ये टेम्परेचर निकालना है। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन इस तरह क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। तो कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को, जैसे मैंने आपको बताया था उस टाइम पर कि जब ये हमने कंपोजिट कंडक्टर वाली, अ, जो डेरिवेशन है उनको किया था, सीरीज और पैरेलल वाला, तो ये सीरीज वाला केस दिखाई दे रहा है आपको, सीरीज वाला केस बन गया। सीरीज वाले केस में मैंने बताया था कि जो rate of flow of heat होता है सीरीज में, rate of flow of heat, ऊष्मा प्रवाह की दर, वो बराबर मानी जाती है, ठीक है, वो बराबर होती है। तो जो बराबर होती है उस वहीं से हम कंसेप्ट निकाल लेते हैं कि H one is equal to H two, ठीक है, और एच इज इक्वल टू कितना होता है, K K one A one theta one minus theta two upon L one, ठीक है, is equal to K two A two theta one minus theta two upon L two. अब इनकी वैल्यू रख लेते हैं, के वन की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, टू के, ए वन की वैल्यू कितनी है, ए सेम माना जाता है, है ना, एरिया सेम माना जाता है, तो ये कितनी हो जाएगी into A. Theta one hundred, इसके लिए हंड्रेड, और थीटा टू कितना है यहाँ के लिए, थीटा अपॉन एल, एल कितना है D is equal to K two कितना है के, ए टू ए माना जाता है, थीटा वन इसके लिए थीटा है और थीटा टू इसके लिए कितना है ट्वेंटी डिवाइडेड बाई कितना टू डी। देखिए कितना आसान क्वेश्चन। इस तरह से ये कंसेप्ट लगाना है आपको, आपको फॉर्मूला याद रखने की जरूरत नहीं कि संपर्क तल का जो थीटा था वो कितना था, के टू ए टू, इस तरह से कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है। आपको कंसेप्ट वाइज करना है, तो आपको डेरिवेशन की फॉर्म में उसको याद रखना था, और उस मैंने तब भी कहा था कि डेरिवेशन की फॉर्म में याद रखेंगे तो आसानी से सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह से बहुत आसानी से निकल के आ जाएगा। अब इसमें क्या देख रहे हैं आप, सारी चीज़ तो कैंसिल हो गई है, वेरिएबल जितने थे वो कैंसिल हो गए हैं, केवल एक ही थीटा बचा है, उसको निकाल लें, कितना हो जाएगा two hundred minus two theta is equal to theta minus twenty, और इस टू की मल्टीप्लाई इधर हो जाएगी, तो कितना हो जाएगा four hundred minus four theta is equal to theta minus twenty, इधर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा ये फाइव थीटा, ये फाइव थीटा हो जाएगा, और ये उधर जाकर के प्लस यानी is equal to four two zero, four twenty हो जाएगा, क्योंकि फोर हंड्रेड और ये प्लस इधर जाएगा तो फोर ट्वेंटी और ये फाइव थीटा, ठीक है। तो थीटा इज इक्वल टू कितना आ गया, theta is equal to five से डिवाइड करें तो एट और टू बचेगा फोर, एट्टी फोर डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब यहाँ का जो टेम्परेचर है वो 84 डिग्री सेल्सियस होगा। तो I think बिल्कुल एकदम से समझ में आ गया होगा, बहुत आसान, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन लेते हैं। एक लीटर गैस को जिसका प्रारंभिक दाब गामा वायुमंडल है, है ना, एक लीटर गैस है जिसका initial pressure gamma atmospheric pressure है एटीएम, तथा तब तक दबाते हैं जब तक कि गैस का दाब दो वायुमंडल ना हो जाए, है ना, दो वायुमंडल में दो एटमॉस्फेरिक प्रेशर ना हो जाए तब तक उसको दबाया जाए, ठीक है, तब तक दबाया जाता है उसको। अब धीरे धीरे दबाने पर नंबर एक, नंबर टू गैस को अचानक दबाने पर आयतन कितना हो जाएगा, वॉल्यूम चेंज होगा, निश्चित बात है कि जब आप उसको दबाएँगे तो वॉल्यूम चेंज होगा, धीरे धीरे दबाएँगे तब कितना हो जाएगा और अचानक से दबाएँगे तब कितना हो जाएगा। दो क्वेश्चन है, दो पार्ट हैं, इनको करना है। तो आपको यहाँ पर ये किसका क्वेश्चन है, आइसोथर्मल और एडियाबैटिक प्रोसेस से रिलेटेड क्वेश्चन है, है ना। तो आइसोथर्मल और एडियाबैटिक प्रोसेस से रिलेटेड जब क्वेश्चन है तो हमें आइसोथर्मल प्रोसेस और एडियाबैटिक प्रोसेस को ध्यान करना चाहिए कि जब धीरे धीरे दबाया जाता है तो कौन सा प्रोसेस होता है, आइसोथर्मल प्रोसेस। तो इसका मतलब पहला पार्ट जो है आइसोथर्मल प्रोसेस से होगा, ए पार्ट यानी P one V one equal to P two V two, ठीक है। यानी यहाँ पर क्या निकालना है आपको, V two, V two is equal to कितना हो जाएगा, P one V one upon P two is equal to P one की वैल्यू कितनी है आपकी, गामा, है ना, और P2 की वैल्यू कितनी है आपकी, यहाँ पर एक चीज़ और दी गई है इस क्वेश्चन के अंदर, इसके अंदर गामा की वैल्यू दी गई है 1.4, ठीक है, और, अ, point five whole power one by one point four, है ना, इसकी वैल्यू भी दी गई है आपको 0.6, इसकी वैल्यू 0.6 दी गई है। तो यहाँ पर आप ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट भी कर सकते हो। गामा की वैल्यू कितनी हो गई, अ, 1.4, और वी वन जो भी प्रारंभिक है इसका वॉल्यूम वी है मान लेते हैं, है ना, कितना वॉल्यूम है मान लेते हैं कि वी है प्रारंभिक वॉल्यूम, या, अ, एक लीटर, सॉरी एक लीटर दिया हुआ है तो इसको वी क्यों माने हम, एक लीटर दिया हुआ है तो वी वन की वैल्यू 1 लीटर, ये, ये, ये देखिए ये वन, एक लीटर दिया हुआ है, और पी टू कितना है, दो वायुमंडल ना हो जाए, तो दो वायुमंडल का मतलब टू इंटू वन पॉइंट फोर, ठीक है, क्लियर ये बात, दो वायुमंडल ना हो जाए, क्लियर। तो आप क्या देख रहे हैं, सिंप्लीफाई कर लो बस इसको, 1.4 से तो 1.4 कैंसिल, तो ये क्या बचा वन, वन बाई टू यानी point five, point five litre. इसका मतलब अगर हम आइसोथर्मल प्रोसेस से उस गैस को दबाएँगे, है ना, इन कंडीशन के साथ, तो उसका जो प्रेशर है, जो वॉल्यूम है, 1 लीटर से आधा लीटर रह जाएगा, आधा लीटर रह जाएगा ये, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा। दूसरा पार्ट देखिए, दूसरा पार्ट चलिए इधर कर लेते हैं, ये क्वेश्चन तो आपने उतार लिया होगा। दूसरा पार्ट, दूसरा पार्ट है इसका कि जब इसको अचानक से दबाया जाए, और अचानक से दबाने का मतलब होता है एडियाबैटिक प्रोसेस, और एडियाबैटिक प्रोसेस कैसे चलता है, P one V one raise to power gamma is equal to P two V two raise to power gamma. आपको क्या निकालना है, वी टू, है ना, V two raise to power gamma रहने देते हैं अभी, P one V one whole power, uh, gamma V one raise to power gamma divided by P two, है ना। इन सारी वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट कर लेते हैं। पी वन की वैल्यू कितनी है, गामा, और वी वन की वैल्यू कितनी है, 1 whole power gamma divided by P two कितना है, टू गामा, डबल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये कैंसिल हो गया और ये कितना बचा, one upon two, one upon two बचा, या इसको क्या लिख सकते हैं हम, पॉइंट फाइव, और ये क्या है, V raise to power gamma, लेकिन आपको तो वी टू निकालना है, V raise to power gamma नहीं निकालना। तो क्या करेंगे हम, देखो यहाँ पर कैसे करेंगे, V raise to power gamma है तो वी टू कितना हो जाएगा, उसकी पावर वन बाई गामा, यानी point five whole power one by gamma, और वन बाई गामा की वैल्यू दी गई है वन अपॉन वन पॉइंट फोर, और देखिए ये वही वैल्यू आ गई है ना, और इसकी वैल्यू कितनी है, point six, point six litre. तो यहाँ पर आप क्या चीज़ देख रहे हैं कि सेम बात, हमने सेम काम किया है, है ना, सेम काम किया, यानी प्रारंभिक दाब जो था जितना आइसोथर्मल में चेंज किया उतना ही चेंज हमने एडियाबैटिक प्रोसेस में किया, लेकिन प्रोसेस का अंतर आ गया। यहाँ पर प्रोसेस एक बार आइसोथर्मल प्रोसेस से किया गया और एक बार एडियाबैटिक प्रोसेस से किया गया। तो यहाँ पर एक चीज और प्रूफ हो जाती है कि इसका मतलब दोनों प्रोसेस जब दोनों प्रोसेस सेम चीज नहीं है, वॉल्यूम में डिफरेंस भी डिफरेंट आएगा। ये, ये नहीं, सॉरी, ये तो हमने निकाला नहीं, इधर दोनों प्रोसेस में डिफरेंट चीज आई है, यानी उतना ही काम करने पर अगर हमने आइसोथर्मली किया तो प्रेशर जो वॉल्यूम है वो पॉइंट फाइव रह गया है ना, और एडियाबैटिक तरीके से किया तो पॉइंट सिक्स लीटर रह, वॉल्यूम रहा है, है ना। तो ये चीज़ भी आपको नोट करने की बात है कि चीज़ें चेंज भी हो जाती हैं, ऐसे नहीं है कि दोनों प्रोसेस में बात एक ही हो, ऐसा नहीं, एक ही बात नहीं है, अलग-अलग बात है। तो इन क्वेश्चन से आपको और चीज़ें क्लियर हुई होंगी और चीज़ें समझ में आई होंगी। ये आपके दो न्यूमेरिकल और क्वेश्चन करते हैं इसके। नेक्स्ट जो क्वेश्चन करते हैं हम वो है हमारा कार्नो साइकिल का, कार्नो इंजन या कार्नो साइकिल, उसको समझते हैं। वो हमने पहले भी डिटेल में किया था, है ना, उसको रिवाइज कर लेते हैं, थोड़ा तेजी से रिवाइज कर लेंगे, कोई बात नहीं, लेकिन उसको रिवाइज करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसके ऊपर क्वेश्चन जरूर आता है। उसको भी रिवाइज करेंगे और उसके जो न्यूमेरिकल हैं उनको भी करेंगे। तो कार्नो साइकिल, कार्नोट साइकिल या हीट इंजन, है ना, कार्नो साइकिल। कार्नो साइकिल में आपको पता है, मैं थोड़ा सा इसको बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डिटेल में अगर आप देखना है तो आप इसको उस लेक्चर में जा कर के देख सकते हैं। हीट एंड थर्मोडाइनमिक्स का जो लेक्चर हमने कराया था उस लेक्चर में जाएं और आप बहुत डिटेल में देखना है तो करें, वहाँ से देख सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर भी मैं आपको अच्छे से करा ही दूंगा। हमने क्या बताया था कि तीन, तीन चीज़ें ली गई थी। एक लिया था सोर्स, है ना, मैं थोड़ा सा ऐसे ही बना देता हूँ रफ तरीके से, बस, है ना, ये सोर्स था, ये आपका स्टैंड था, ये स्टैंड है, यहाँ पर आपने क्या रखा हुआ है, ये वर्किंग सब्सटेंस रखा है इसके अंदर, ये वर्किंग सब्सटेंस है, है ना, और यहाँ पर क्या है आपका सिंक, सिंक, ये स्टैंड है और ये है सोर्स। तो सबसे पहले क्या किया गया था कि इसको सोर्स के ऊपर रखा और सोर्स के ऊपर रखने से क्या हुआ कि इसने हीट को एब्जॉर्ब करना स्टार्ट किया और इसका टेम्परेचर, चूंकि ये इनफाइनाइट सोर्स होता है, इस कारण से क्या हुआ कि इसका टेम्परेचर सेम बना रहा और कुछ ही देर बाद इसका टेम्परेचर भी इसके बराबर ही हो जाता है, जिस कारण से ये जो पिस्टन है ऊपर की तरफ को चलने लगती है। और जो गैस मान लेते हैं किस पोजीशन में थी, ए पोजीशन में थी, जिसका प्रेशर P1 था और वॉल्यूम V1 था, है ना। और चूंकि ये इसके ऊपर रखा हुआ है और टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो ये जो चेंज हुआ है इसके अंदर, गैस का जो वॉल्यूम चेंज हुआ है, प्रेशर चेंज हुआ है, वो कैसे हुआ है, आइसोथर्मली। तो इसका मतलब हमें एक आइसोथर्मली कर्व मिलेगा। तो गैस जो दूसरी पोजीशन में जाएगी वो किस तरीके से जाएगी, आइसोथर्मल प्रोसेस से। तो मान लेते हैं वो प्रेशर कितना हो जाएगा P2 और वॉल्यूम कितना हो जाएगा V2। इस दौरान टेम्परेचर T1 रहा है और इसने जो हीट एब्जॉर्ब करी है, मान लेते हैं Q1 heat absorb की है यहाँ पर, ठीक है, Q1 heat इसने एब्जॉर्ब कर ली, जिस कारण से इसने पिस्टन को ऊपर की तरफ को धकेल दिया और पिस्टन ऊपर की तरफ, तरफ को धकेलने से हमें कुछ वर्क मिला, ठीक है, work done by the gas हुआ है, इस गैस ने वर्क किया है इस पिस्टन के ऊपर। तो कितना हुआ है उसको निकाल लेते हैं। W1 is equal to Q1 is equal to कितना होता है, इंटीग्रेशन पी डी वी, है ना, और वॉल्यूम we one से we to तक। तो कितना निकल के आया था आपको याद होगा, पी वन we, ये इसको भी एक बार ध्यान रख लेना। ये मैं आपको एक क्वेश्चन और आपके लिए दिए दे रहा हूं कि ये जो क्वेश्चन है इसको भी आपको याद रखना है। वो क्वेश्चन है आपका एडियाबैटिक प्रोसेस और आइसोथर्मल प्रोसेस में वर्क डन कितना होता है, इसको भी आप जरूर याद कर लेना, ठीक है। आइसोथर्मल प्रोसेस और एडियाबैटिक प्रोसेस में वर्क डन, इसको जरूर याद कर लेना, ठीक, इस क्वेश्चन को जरूर कर लेना। तो यहां से ये कितना वर्क डन, क्योंकि वो दो जगह काम आएगा, वहां तो काम आएगा, इसके अंदर भी काम आएगा। और इसकी वैल्यू कितनी होती है अगर हम, अ, निकालना चाहें तो मान लेते हैं कि जो आपका N R T one log V two by V one base E, इतना वर्क हमें गैस ए पोजीशन से बी पोजीशन में जाने पर मिल जाएगा, यानी पहले स्टेप में। ये स्टेप नंबर वन हो गया, स्टेप नंबर वन, ठीक। अब स्टेप नंबर फर्स्ट था, स्टेप नंबर सेकंड। सेकंड में क्या किया था हमने कि इसको यहाँ इस स्टैंड के ऊपर रखा। अब अब स्टैंड के ऊपर रखने से क्या हुआ कि जो इसके अंदर गैस है, जो हीट एब्जॉर्ब की हुई है, अभी भी उसके अंदर कुछ पावर बची है वर्क करने की। क्योंकि ये स्टैंड है और स्टैंड कैसा आइसोलेटेड स्टैंड है, यानी यहाँ से हीट का ट्रांसफर नहीं होगा, तो इसका मतलब जो हीट इसके अंदर है वही वो वहीं बनी रहेगी, वो बाहर नहीं आएगी। लेकिन पिस्टन अभी और ऊपर की तरफ को जाएगी, यानी वॉल्यूम चेंज होगा, प्रेशर चेंज होगा। It means इस बार जो वॉल्यूम चेंज होगा, प्रेशर चेंज होगा, वो एडियाबैटिकली होगा, क्योंकि हीट कहीं से आएगी नहीं तो इसका टेम्परेचर बदल जाएगा। It means कि जो वर्क डन होगा, जो इसके अंदर प्रोसेस होगा, वो एडियाबैटिकली होगा। तो वर्क डन कितना मिलेगा, मान लेते हैं डब्ल्यू टू। तो इस बार गैस मान लेते हैं सी पोजीशन में आ गई। तो ये जो सी पोजीशन में आई है पी थ्री वी थ्री, ये जो सी पोजीशन में आई है गैस, ये एडियाबैटिक तरीके से आई है, इसलिए हमने एडियाबैटिक कर्व खींचा यहाँ पर, ठीक है। एडियाबैटिक कर्व खींचा तो इसकी वैल्यू कितनी होती है, एडियाबैटिक कर्व से अगर हमें निकालनी हो तो कैसे निकालते हैं, इसके लिए भी मैंने इसीलिए कहा है कि इसको भी आप जरूर ध्यान कर लें कि एडियाबैटिकली कैसे निकालते हैं हम। एडियाबैटिक, अ, निकालने का तरीका है कि N R upon gamma minus one T one minus T two, ठीक है। इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हैं। इसको इक्वेशन नंबर वन, ये भी आपने समझ लिया था तब, क्योंकि ये क्या होता है, ये वर्क डन होता है इन एडियाबैटिक प्रोसेस, तो एडियाबैटिक प्रोसेस में ये वर्क डन निकाल लिया आपने। थर्ड स्टेप क्या था इसके अंदर, थर्ड स्टेप ये था कि अब इसको इस सिंक के ऊपर रखते हैं, सिंक के ऊपर रखते हैं और अब गैस में उतनी ताकत नहीं बची कि वो और वर्क कर सके, तो हमें उसी पोजीशन में लाने के लिए ताकि वो फिर से वर्क करने लायक हो जाए, तो हमें गैस को क्या करना होगा, दबाना होगा, कंप्रेस करना होगा। तो हम इसके ऊपर रख करके उसे धीरे-धीरे कंप्रेस करते हैं। कंप्रेस करते हैं तो उसमें जो हीट डेवलप होती है वो सिंक को चली जाती रहती है। It means उसका टेम्परेचर नहीं बदलता है, है ना। हीट जो भी प्रोड्यूस हो रही है वो सिंक में चली जाती है, तो उसका जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट बना रहता है, लेकिन उसका वॉल्यूम कम हो जाता है, प्रेशर बढ़ जाता है। यानी ये गैस अब किसी इस पोजीशन डी में आ जाती है जहां पर इसका प्रेशर P4 और वॉल्यूम V4 हो जाता है। इस यहाँ पर टेम्परेचर T2 है और जो हीट इस बार इसने एब्जॉर्ब नहीं की बल्कि इसमें से हीट एवोल्ड हुई है जो सिंक को चली गई है, वो क्या कितनी है मान लेते हैं Q2। तो यहाँ पर work done by the gas नहीं हुआ, work done on the gas हुआ है इस बार, है ना, work done on the gas हुआ है। तो W3 is equal to कितना हो जाएगा, Q2 is equal to formula वही PdV है ना, और ये कितना V3 से V4, V4 तक जाना था हमें यहाँ पर, लेकिन work done by the gas नहीं होकर के work done on the gas हुआ, तो इसलिए इसको क्या लेते हैं हम, नेगेटिव ले लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा N R T two log क्या होना चाहिए V four by V three, लेकिन ये माइनस है तो क्या होगा V three by V four हो जाएगा। इतना वर्क डन हमें थर्ड स्टेप में मिल जाएगा, ठीक है। फोर्थ स्टेप क्या होगा कि अब वापस हम इसको स्टैंड पर रखेंगे और इत-, इसको अभी और दबाएंगे, है ना, उतना दबाएंगे कि इसका टेम्परेचर वापस चेंज हो जाए। क्योंकि ये कैसा है, आइसोथर्मल, ये, अ, आइसोलेटेड स्टैंड है, तो इससे हीट ट्रांसफर नहीं होगी, तो जो हीट इसके अंदर होगी वो हीट वो क्या करेगी, इसका टेम्परेचर बढ़ा देगी, वॉल्यूम चेंज हो जाएगा, प्रेशर चेंज हो जाएगा, लेकिन टेम्परेचर भी बदल जाएगा। It means इस बार कैसे होगा, एडियाबैटिकली होगा प्रोसेस, तो एडियाबैटिकली होगा और तब तक दबाएंगे जब तक कि उसका प्रेशर और वॉल्यूम इनिशियल वाला ना हो जाए, यानी पी वन वी वन ना हो जाए, ठीक है। तो इस तरह से क्या देख रहे हैं हम, हमारा ये कंप्लीट साइकिल हो गया, कंप्लीट साइकिल, इसी को हम कहते हैं कार्नो साइकिल। तो फोर्थ स्टेप में क्या देखते हैं, फोर्थ स्टेप में क्या होगा, वर्क हमें V W four is equal to कितना होगा, वही फॉर्मूला है पी डी वी, कितना वी फोर से वी वन, लेकिन माइनस क्योंकि work done on the gas हुआ है।
तो ये कितना हो जाएगा N R upon gamma minus one, और ये होना चाहिए T two minus T one इस बार, है ना, T two minus T one होना चाहिए, क्योंकि पहले यहाँ से यहाँ तक आई थी गैस, टी वन से टी टू में आई थी, अब टी टू से टी वन में जा रही है, तो T one, T two minus T one होना चाहिए, लेकिन ये माइनस क्या कर देगा वापस, T one minus T two कर देगा, इक्वेशन नंबर फोर। तो आई थिंक बिल्कुल क्लियर हो गया होगा अब बहुत बढ़िया तरीके से। अब गैस वापस हमारी उस पोजीशन में आ गई है कि वो फिर से वर्क कर सकती है। हम फिर से यहाँ पे सोर्स पर रखेंगे, फिर से हम हीट एब्जॉर्ब करेगा और पिस्टन ऊपर की तरफ को जाएगी, ये प्रोसेस चलता रहेगा बार बार, चार स्टेप में हमें वर्क डन मिलता रहेगा। तो इसीलिए इसको हम कहते हैं फोर स्ट्रोक इंजन, है ना। कार्नो ने जो बताया था फोर स्ट्रोक इंजन था, इसको चार चरणों में पावर मिल जाती है, पूरी पावर जो मिलती है वो चार चरणों में मिलती है, ठीक। तो हमें टोटल वर्क निकालना है। टोटल वर्क निकालने के लिए क्या करेंगे हम, W one plus W two plus W three plus W four. चूँकि ये दोनों माइनस के वर्क हैं तो इसलिए हमने माइनस ले लिया। अब दे, क्या देख रहे हैं आप कि डब्ल्यू फोर और डब्ल्यू टू दोनों सेम है और माइनस प्लस के हैं, तो इनको कैंसिल कर सकते हैं हम। तो क्या हुआ, W one minus W three बचेगा, डब्ल्यू इज इक्वल टू, ठीक है, और इसको क्या लिख सकते हैं, Q one minus Q two. ये हमारा कार्नो साइकिल, आई थिंक बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कार्नो साइकिल। इनको मैंने जैसे पहले बताया था, आप इनको एरिया के टर्म में भी लिख सकते हैं। एरिया के टर्म में कैसे लिखेंगे, पहला केस अगर ले लें, एक केस लेके मैं बता देता हूँ आपको कि मान लेते हैं ये बी, ये ए डैश, ये बी डैश। तो पहले केस में क्या लिखेंगे यहाँ पर, इज इक्वल टू एरिया, क्योंकि हम, अ, वर्क डन ए, जो एरिया कवर्ड होता है उससे भी निकाल सकते हैं, कर्व के द्वारा घेरा, घेरा गया जो क्षेत्रफल होता है उससे भी निकाल सकते हैं। तो कर्व ने कितना क्षेत्रफल घेरा है, area A B, B dash, A dash, A, ठीक है, इससे भी निकाल सकते हैं। इसी तरह से हम हर एक के साथ इसको लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि या area A B C D A, ये भी कह सकते हैं यहाँ पर एरिया, ठीक है। ये था हमारा कार्नो इंजन, कार्नो साइकिल में वर्क। तो वर्क हमें क्या देख रहे हैं, वर्क कितना मिला हमें, वर्क हमने हीट कितनी एब्जॉर्ब की थी यहाँ से, इस सोर्स से कितनी हीट एब्जॉर्ब की थी, क्यू वन हीट एब्जॉर्ब की थी, तो क्या वर्क क्यू वन के बराबर मिला? नहीं, हमें वर्क मिला है Q one minus Q two, यानी कुछ वर्क जो है, कुछ हीट हमारी वेस्ट गई है, है ना, वो कहाँ को गई है, सिंक, सिंक को चली गई है। तो यहाँ से भी हम देख पा रहे हैं कि जितनी हीट हम लेते हैं उतनी हीट वर्क में कन्वर्ट नहीं होती है, ठीक है। यही सेकंड लॉ था थर्मोडायनेमिक्स का, सेकंड लॉ भी यही है कि टोटल हीट को टोटल वर्क में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता जब तक कि एक्सटर्नल सोर्स का यूज़ ना कर लें हम, ठीक है। तो यहाँ पर भी वही बात निकल के आई है। तो यहाँ से हम एक चीज़ और निकाल सकते हैं और उसको हम कहते हैं एफिशिएंसी, है ना। एफिशिएंसी और निकाल सकते हैं हम कि एफिशिएंसी कितनी होती है। डिटेल में इसको जरूर देख लें एक बार।
मैंने फिर भी काफ़ी कोशिश की है कि आपको काफ़ी कुछ इसके अंदर बता दूं। एफिशिएंसी ईटा से डिनोट करते हैं और ईटा इज इक्वल टू क्या होता है, आउटपुट अपॉन इनपुट। आउटपुट कितना है, ये रहा आउटपुट, है ना, आउटपुट कितना है Q one minus Q two, और इनपुट कितना है क्यू वन, इतनी तो हीट ली थी हमने क्यू वन, ठीक। ये फॉर्मूला आ गया निकल करके, या इसको क्या लिख सकते हैं, या, अ, one minus Q two by Q one, ऐसे भी लिख सकते हो आप इसको। टेम्परेचर की टर्म में अगर हमें लिखना है तो ये हो जाएगा T one minus T two divided by T one. यहाँ पर टी वन है सोर्स का टेम्परेचर, टी टू है सिंक का टेम्परेचर, ठीक है। तो यहाँ से भी हमें पता लग रहा है कि जितना ज़्यादा डिफरेंस होगा सोर्स और सिंक के टेम्परेचर में, उतनी हमारी एफिशिएंसी ज़्यादा होगी, उतनी एफिशिएंसी हमारी बढ़ जाएगी, ठीक। तो ये बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा, है ना। ये हमारा हीट इंजन था या कार्नो साइकिल ये थी। तो वेरी गुड, बहुत बढ़िया आपने इसको समझ लिया है पेशेंस के साथ। ये आपको ज़रूर एग्जाम में इससे रिलेटेड कुछ ना कुछ क्वेश्चन मिलने की पूरी पूरी संभावना है। अब एक दो न्यूमेरिकल और कर लेते हैं, उसके बाद हम इस क्लास को फिनिश करेंगे। तो इससे रिलेटेड एक दो क्वेश्चन है मेरे पास जिनको हम करते हैं। क्वेश्चन नंबर जो भी है, खैर मैं क्वेश्चन डाल देता हूँ। क्वेश्चन है कार्नो इंजन, कार्नो इंजन 627 डिग्री सेल्सियस ताप पर स्रोत से 1000 किलो कैलोरी ऊष्मा को अवशोषित करता है, अवशोषित करता है, ठीक है। और 27 डिग्री सेल्सियस और 27 डिग्री सेल्सियस ताप पर सिंक को दे देता है, पर सिंक को दे देता है। इसकी दक्षता ज्ञात कीजिए, इसकी दक्षता ज्ञात कीजिए। यह कितना कार्य करता है, दूसरा पार्ट है यह कितना कार्य करता है। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन को समझे, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, लेकिन छोटा सा क्वेश्चन है। इस तरह क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं जिनमें लैंग्वेज कम हो और वैसे क्वेश्चन टेक्निकल हो, इस तरह क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो इस क्वेश्चन को समझें आप, इसमें क्या-क्या दिया हुआ है इसको नोट करें। सबसे पहले क्या, कार्नो इंजन 627 डिग्री सेल्सियस पर स्रोत से, तो सोर्स का जो टेम्परेचर, कार्नो इंजन है वो एक सोर्स है, उससे इतने डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है उस सोर्स का, वहाँ से 1000 किलो कैलोरी हीट एब्जॉर्ब कर लेता है, है ना। वो जो हीट इंजन है वो 1000 किलो कैलोरी हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है सोर्स से, और सोर्स का जो टेम्परेचर है वो 620 डिग्री सेल्सियस है। और कहता है 27 डिग्री सेल्सियस ताप पर सिंक को दे देता है। सिंक जो है वो 27 डिग्री सेल्सियस पर है, है ना, उसको वो हीट दे देता है। तो उसकी एफिशिएंसी निकालनी है, एफिशिएंसी ईटा निकालनी है, और ये कितना वर्क करता है ये निकालना है, वर्क में कितना कन्वर्जन हो रहा है वो भी निकालना है। तो बहुत आसान क्वेश्चन हो गया, समझें आप। T one is equal to कितना है, 627, है ना। अच्छा, इस, इस जो दक्षता इस तरह से निकाली जाती है, इसके अंदर जो टेम्परेचर है वो केल्विन में लिया जाता है। तो हम क्या करेंगे, 273 और ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 900 केल्विन। टी टू कितना हो जाएगा, 27 plus 273 is equal to 300 kelvin. ठीक है, आपको ईटा निकालना है, तो ईटा इज इक्वल टू कितना हुआ, T one minus T two by T one, है ना। ईटा निकालना था यहाँ पर, तो टी वन है 900 minus 300 divided by 900, तो ये हो गया 600 डिवाइडेड बाई 900, दो जीरो कैंसिल, टू बाई थ्री। तो एफिशिएंसी आपकी ये निकल के आ गई two by three, two by three, है ना। परसेंट में निकालनी है तो परसेंटेज भी निकाल सकते हैं, कितनी परसेंट होगी, 100 से मल्टीप्लाई कर देना उतनी पर आ जाएगी। तो 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितनी आ जाएगी, लगभग ये 66% आएगी, लगभग 66% एफिशिएंसी इस इंजन की होगी जो इस तरह से वर्क कर रहा हो। ठीक है, टू बाई थ्री एफिशिएंसी होगी एक तरह से। दूसरा पार्ट डब्ल्यू निकालना है, ईटा इज इक्वल टू क्या होता है, Q one minus Q two divided by Q one, है ना। ध्यान से समझें आप, Q one minus Q two क्या आया था हमारा, Q one minus Q two किस चीज़ की वैल्यू है, ध्यान से, हो सकता है कुछ ने बता दिया हो। तो कितना डब्ल्यू, यस डब्ल्यू की वैल्यू थी ये, तो डब्ल्यू निकालना है, तो W is equal to eta into Q one, और ईटा की वैल्यू आपकी है <clears throat> टू बाई थ्री आई है, और क्यू वन की वैल्यू कितनी है 1000, यहाँ से ये निकाल लो, तो क्यू वन वन थाउजेंड और इसकी वैल्यू कितनी है, किलो कैलोरी है, तो इसको चेंज कर लें आप, तो किलो कैलोरी को चेंज करेंगे तो कितना आएगा, टेन रेस्ट पावर थ्री, तो ये आ गया टू बाई थ्री सिंप्लीफाई कर लें इसको, यानी point six, point six six है ना, तो six point six into ten raise to power six तो ये हो गए, और एक यहाँ से माइनस हो गया इधर जाकर के फाइव रह गए, इतने जूल। एक बार देख लेना ये ठीक किया कि नहीं मैंने, ठीक ना किया हो ठीक कर लेना, वैसे ठीक लग रहा है मुझे। ठीक है, ये था आपका ये क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, दो पार्ट हैं इसके अंदर, आपको यहाँ पे भी समझ में आ गया होगा कि अच्छा ऐसे किया जाता है क्वेश्चन, ये वाले क्वेश्चन में ये कंसेप्ट लगता है, आपको और बढ़िया समझ में आया होगा। चलिए एक क्वेश्चन और ले लेते हैं इसी से रिलेटेड। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वो है, यदि एक इंजन, एक ऊष्मा इंजन के सिंक का ताप, क्वेश्चन है यदि एक ऊष्मा इंजन के सिंक का ताप का ताप 50 डिग्री सेल्सियस कम कर दिया जाए, 50 डिग्री सेल्सियस कम कर दिया जाए, ठीक है, तब इस उसकी क्षमता, तब उसकी दक्षता दो टू बाई फाइव से बढ़कर वन बाई टू हो जाती है। स्रोत का ताप ज्ञात कीजिए, ज्ञात कीजिए। ठीक है, ये क्वेश्चन है आपका कि इसका ताप हमें ज्ञात करना है, कैसे करेंगे, क्या है क्वेश्चन को समझें पहले। एक हीट इंजन है, इसमें जो सिंक है उसका टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस कम कर दिया, 50 डिग्री सेल्सियस नहीं है, 50 डिग्री सेल्सियस को ये मत मानना कि 50 डिग्री सेल्सियस है, जो भी था उसमें से 50 डिग्री सेल्सियस कम कर दिया है। ठीक है, अगर ये ऐसा कर देते हैं तब क्या होगा, उसकी दक्षता बढ़ जाएगी, क्योंकि T one minus T two जो है उसका डिफरेंस बढ़ जाएगा। ठीक, क्योंकि सिंक का टेम्परेचर कम करने से क्या होता है, उसकी जो एफिशिएंसी वो बढ़ जाती है। तो इसने भी वही कहा कि उसकी दक्षता टू बाई फाइव थी जो पहले, वो अब वन बाई टू हो जाती है। तो सोर्स का टेम्परेचर कितना है, सोर्स का टेम्परेचर कितना है। तो चलिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इससे भी आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो पहले केस में क्या कहा इसने कि ईटा इज इक्वल टू कितना होता है, T one minus T two divided by T one.
ठीक है, ये होता है। आपको निकालना क्या है, टी वन आपको कैलकुलेट करना है, टी वन आपको निकालना है। सोर्स का जो टेम्परेचर है वो टी वन है और टी टू क्या है, वो सिंक का टेम्परेचर है, वो सिंक है। तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, जैसे इसने पहली बार में कहा है कि T one minus T two divided by T one is equal to कितना था, टू बाई फाइव है पहले केस में, फर्स्ट केस में कितना है टू बाई फाइव, और दूसरे केस में क्या कहा उसने, ये first case, now second case, second case में क्या कहता है, टी वन तो टी वन ही रहेगा, लेकिन टी टू को क्या कर दिया है, टी टू पचास डिग्री सेल्सियस कम कर दिया, तो टी टू को क्या लिख सकता हूं मैं, टी टू माइनस फिफ्टी। समझ में आ रही बात, टी टू माइनस फिफ्टी क्यों लिखा, क्योंकि पचास डिग्री सेल्सियस कम हो गया, पहले टी टू था तो अब टी टू माइनस फिफ्टी हो जाएगा, divided by T one is equal to कितना हो जाता है, वन बाई टू हो जाता है। इसने कहा है वन बाई टू हो जाता है ईटा की वैल्यू। ये क्वेश्चन नंबर वन है और ये क्वेश्चन नंबर टू है। अब तो कोई बात ही नहीं है, दोनों को सिंप्लीफाई कर सकते हो आप, दोनों को सॉल्व कर लो, टी वन और टी टू की वैल्यू आ जाएगी। दो इक्वेशन दो अननोन, भाई दो इक्वेशन और दो ही अननोन है, फिर कौन रोक सकता है इसको सॉल्व होने से, है ना। दो इक्वेशन दो अननोन, जितनी इक्वेशन इतने अननोन अगर, जितने अननोन है उतनी इक्वेशन अगर आपके पास हैं फिर तो बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ से टी वन और टी टू की वैल्यू निकाल सकते हो। टी वन जो है वो कितना आएगा यहाँ से मैं बता देता हूँ, T one is equal to five hundred kelvin आ रहा है और टी टू जो आपका आ रहा है वो थ्री हंड्रेड केल्विन आएगा। इनको डिग्री सेल्सियस में भी कन्वर्ट कर सकते हो आप। डिग्री सेल्सियस में एक वैल्यू आएगी टू ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस और ये आएगी ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस। तो ये देखिए कितना छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन है थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि क्या चीज़ दी है और क्या नहीं दी है और ये कैसे लिखना है, ये सारी चीज़ें कैसे लिखनी है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि मैंने क्वेश्चन बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन ही लेकर के आया हूँ ताकि आपकी जो नॉलेज है वो बढ़ सके, है ना, आपका जो एक्सपोजर है इनसे रिलेटेड वो बड़ा हो सके, आपका जो, अ, इमेजिनेशन पावर है वो बड़ी हो सके, ताकि आप क्वेश्चंस को रटे नहीं और आपके अंदर जो नॉलेज है वो आए, ना कि सीमित ज्ञान। सीमित ज्ञान नहीं होना चाहिए आपके पास, एक, अ, वाइड रेंज होनी चाहिए आपके पास, जिसे कहते हैं कि आप चारों तरफ से सोच करके बड़ी आसानी से चीज़ों को लिख सकते हो। तो वो तभी संभव है जब आप, जबकि आपको थोरो नॉलेज दी जाए, चीज़ें डिटेल में बताई जाएं। तो मैंने कोशिश वही की है कि आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताऊं, है ना। तो यहाँ पर हमारा ये जो ब्रह्मास्त्र बैच का फिजिक्स का जो लेक्चर थे वो हमारे कंप्लीट होते हैं। ठीक, तो यहाँ तक हम पहुँचे हैं आप लोगों के सहयोग से। मैं फिर से, आज लास्ट लेक्चर है तो मैं आप लोगों को फिर से धन्यवाद कहना चाहूँगा कि आपका बहुत बहुत धन्यवाद सभी ने जो देखा। और आप भी मुझे धन्यवाद अगर कहना चाहते हैं तो एक उसका एक सिंपल सा तरीका है कि कमेंट में तो कर ही दें, कमेंट में तो धन्यवाद या जो भी आप कहना चाहते हैं कह दें, मैं उसको बहुत मन से स्वीकार करूंगा और अच्छे से एक एक चीज़ को मैं पढ़ूंगा और वहाँ मैं वहीं पर कमेंट आपको उससे रिलेटेड जो भी मेरे मन में भाव होंगे मैं वहाँ पर आपको दूंगा। और जो मेरे, मेरा कहना है कि अगर आपको लगता है कि आपको और तरीके से धन्यवाद देना है तो जो 28 फरवरी को जो मैराथन क्लास होगी मेरी, उस क्लास में आप सभी लोग अपने साथियों को लेकर के और भरपूर मात्रा में आए तो मुझे भी लगेगा कि हाँ सभी लोग जो हैं मेरे सम्मान में आए हैं और मुझे सुनना चाहते हैं। मैं भी आपको पूरी ताकत के साथ, पूरे मन से, पूरे मोटिवेट होकर के फुल एनर्जी के साथ आपको उस दिन तैयारी कराऊंगा। ठीक है, उसके बाद आपका एग्जाम होंगे ही, तो एग्जाम के लिए आज ही मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं। आपके एग्जाम अच्छे हों, बहुत बहुत शुभकामनाएं और अच्छे से एग्जाम देना। एग्जाम में बिल्कुल काम रहना है, एकदम से बिल्कुल शांत मन से रहना है, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं रखनी है। टेंशन रखने से चीज़ें भूल जाते हैं, तो बिल्कुल रिलैक्स होकर रहना है। लंबी लंबी सांस लेना, एग्जाम होने से ठीक पहले लंबी लंबी सांसें लेना, उसके बाद जब रिलैक्स हो जाएंगे तब पेपर को उठाना, उसके बाद देखना आपका कितना अच्छी तैयारी होती है, कितने बढ़िया तरीके से पेपर होते हैं। ठीक है, तो आज की क्लास हम यहीं पर कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट हम 28 फरवरी को फिर से मिलूंगा मैं। तब तक के लिए आप सभी अपनी सेहत का भी ध्यान रखें और पढ़ाई लगातार करते रहें। आपके एग्जाम बिल्कुल नज़दीक आ गए हैं, तो सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you very much.